Hello, इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे Misnormar term का मतलब Misnormar क्या होता है? एक legal term है Misnormar जो कि किस तरीके से use होती है Misnormar का मतलब होता है English के अंदर A Wrong Name, जब हम किसी का wrong name कर देते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं? Misnormar तो misnaming of a person in a Legal Document is called misnomer के अगर हम किसी भी legal document के अंदर कोई भी जो legal document बना हुआ है उसके अंदर अगर हम किसी का नाम गलत mention कर देते हैं तो उसके लिए हम क्या term use करते हैं? misnomer term use कर सकते हैं तो a use of wrong or inappropriate name जैसे कि अगर हम former की जगा पे present word को use कर रहे हैं तो ये क्या है अपने misnomer है इस example से आपको समझा जाजाएगा जैसे माल लो Thomas नाम का एक विप्ति है जिसने क्या कि अपनी will बनाई जिसके अंदर उसमें लिखा कि जो मेरी property है वो किसके नाम पे चली जाएगी जो मेरे nephew alpha है जो कि किसका बेटा है second son है उसके brother john का उसको ये property चली जाएगी जो कि क्या है second son है john का अब यहाँ पे क्या होता है इसने नाम लिख दिया alpha लेकिन alpha कौन होता है alpha ये गलत नाम होता है जबकि जो john का second बेटा होता है उसका सही नाम harry होता है यहां पे क्या कर दिया कि इसका जो नाम था वो Miss Nomar के कारण गलत नाम लिख दिया यहां पे गलत नाम लिख दिया गया तो यह हमने क्या किया Miss Nomar कर दिया तो Second Son can claim property as his name was Miss Nomar क्योंकि उसका नाम गलत mention कर दिया लेकिन उसका legal right बनता है क्योंकि यहां पे explanation सही की गई है तो इस तरीके से हम इस वर्ड को यूज़ करते हैं जो कि क्या है मिस्स नॉमर